शेयर बाजार रेगुलेटर SEBI ने निवेशकों के हितों का ध्यान रखते हुए नए आने वाले IPO को लेकर सख्ती शुरू की है और साथ में कंपनियों के शेयर बायबैक से नियम भी शेयर बायबैक के नियम भी सख्त कर दिए हैं। पिछले दो महीने में SEBI ने करीब आधे दर्जन कंपनियों के आवेदन वापस किए जो IPO के लिए आए थे। इनमें OYO जैसी बड़ी कंपनी का भी आवेदन शामिल था। बुधवार को SEBI ने बायबैक के नए नियम भी जारी किए। सर, और कौन से IPO हैं जिन्हें रोक दिया गया और ये रोके क्यों गए?
SEBI ने IPO को लेकर अपने नियमों में सख्ती की है। SEBI ने जिन जिन कंपनियों के IPO वापस किए हैं उनके नाम हम आपको बता रहे हैं, जो जो जिनमें एक तो OYO का है जो कि ट्रैवल की पेरेंट फर्म है Oravel Stays. इसके अलावा गो डिजिट जनरल इंश्योरेंस का कनाडा बेस्ड फेयरफैक्स ग्रुप की कंपनी है, बीवीजी इंडिया है, फिनकेयर स्मॉल फाइनेंस बैंक है। ऐसी कई सारी कंपनियों के के प्रस्ताव वापस किए हैं। यहाँ दो चीज़ें समझने वाली जैसी हैं, समझने जैसी दो चीज़ें हैं, क्योंकि SEBI के पास IPO का प्रस्ताव आने और उसकी मंजूरी में अब लंबा समय लगने लगा है और इसमें अब औसतन ये बढ़ते बढ़ते करीब 115 दिनों का समय हो गया है। SEBI ने प्रस्ताव इसलिए वापस किए हैं कि सारी कंपनियां अपने डेटा, अपने क्लेम्स और उन्होंने जो एजम्पशंस दिए थे, जो उन्होंने एस्टीमेट्स अपने IPO के प्रॉस्पेक्टस में दिए थे, उन्हें अपडेट करें और बताएं कि मौजूदा परिस्थिति में उनमें जो वो दावे कर रही हैं कंपनियां अपने IPO में, वो सूचनाएं किस हद तक सही हैं और कितनी वास्तविक हैं। इसके साथ SEBI अब IPO की मंजूरी की प्रक्रिया को थोड़ा तेज करने की कोशिश कर रहा है, यानी कि फैसलों फैसले जल्दी लिए जाएंगे। शिकायत हमेशा SEBI से रही है कि IPO के प्रस्ताव मंजूर होने में देरी लगती है और तब तक कंपनियों के आकलन बदल चुके होते हैं। OYO का IPO आप देख लीजिए, पिछले साल से लगातार बराबर आगे पीछे हो रहा है उसके साथ। तो इन नई प्रक्रियाओं में SEBI ये चा, चाहता है कि जो IPO आए उससे ठीक पहले तक की जो बाजार की परिस्थिति है, जो जिस क्षेत्र में वो काम कर रहे हैं उसमें तात्कालिक परिस्थितियां कैसी, उस हिसाब से IPO में आकलन और दावे किए जाएं। चूँकि प्रॉस्पेक्टस लंबे समय से पड़े रहते हैं तो इसलिए वो आकलन पुराने हो जाते हैं, यानी कंपनियों को तेजी के साथ अपडेटेड जानकारी के साथ बाजार में आना पड़ेगा। अभी प्रस्ताव दोबारा आएंगे तो SEBI इन पर विचार करेगा।
सर, बायबैक के नियमों में क्या खास आया?
बायबैक के नियमों में भी SEBI ने एक बड़ा बदलाव किया है। बायबैक के नियमों में, में बायबैक के नियमों पर SEBI पहले से सख्ती कर रहा है। जो लोग money central रेगुलर देख रहे हैं, हम इससे पहले भी इस पर बात करते रहे। SEBI ने जो नए नियम अधिसूचित किए हैं बायबैक को लेकर, उसके हिसाब से कोई भी कंपनी अपने एवरेज डेली ट्रेडिंग वॉल्यूम का जो पिछले 10 दिनों का होगा उससे 25% से ज़्यादा हिस्सा बाजार से बायबैक नहीं कर पाएगी।
नहीं कर सकते,
यानी 10 दिनों में जितना ट्रेडिंग हुई है उसके स्टॉक में, उसका अधिकतम 25% हिस्सा बायबैक के तौर पर लिया जा सकेगा। दूसरी चीज़ यह है कि कंपनियां कोई भी प्री ओपन बिट्स मार्केट खुलने के 30 मिनट पहले और 30 मिनट के अंतिम रेगुलर ट्रेडिंग सेशन में नहीं डाल सकेंगी।
नहीं कर सकते।
ये दोनों उपाय इसलिए SEBI कर रहा है क्योंकि बायबैक को लेकर बाजार में बहुत तरीके तरीके के की शिकायतें और सवाल उठते रहे हैं। तो पहली चीज़ तो ये कि कंपनियां बायबैक का इस्तेमाल करके अपने शेयरों की कीमत को कृत्रिम रूप से बढ़ा ना सके, और दूसरा जो बाजार खुलने से पहले होने वाली ट्रेडिंग है या बाजार के लास्ट मिनट पे होने वाली ट्रेडिंग है जो आमतौर पर शेयरों की कीमतों को सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है, वहाँ बायबैक के प्रस्तावों का या बायबैक की कोशिशों का असर ना दिखाई पड़े।